नमस्कार, आप सभी स्टूडेंट्स का नव्या के एजुकेशनल प्लेटफॉर्म पर हार्दिक स्वागत है। जैसा कि आप सभी को पता है, अभी हम इंग्लिश ग्रामर के फाउंडेशन चैप्टर के बारे में स्टडी कर रहे हैं और आज हम इंटेरोगेटिव ट्रांसलेशन के बारे में बात करेंगे। और हमने लास्ट चैप्टर में असर्टिव ट्रांसलेशन के बारे में बात की थी और आई होप वो चैप्टर आपको अच्छी तरह समझ में आया होगा। और आज भी हम हमारी तरफ से अच्छा प्रयास करेंगे कि आपको ये चैप्टर भी अच्छी तरह से समझ में आए। देखिए, इंटरोगेटिव ट्रांसलेशन का मतलब होता है प्रश्नवाचक अनुवाद। अगर आपके सामने कोई भी सेंटेंस दिया हो और वो सेंटेंस इंटरोगेटिव फॉर्मेट में दिया हो तो आप उस सेंटेंस को जब भी ट्रांसलेट करेंगे तो उसके लिए आपको ग्रामेटिकल नॉलेज तो होना ही चाहिए। लेकिन हम आपके सामने एक ऐसा प्रयास करेंगे जिसके द्वारा जीरो परसेंट यानी कि आपको एक परसेंट भी रिक्वायरमेंट नहीं होगी किसी भी ग्रामेटिकल एक्नॉलेजमेंट्स की। आप बिना फाउंडेशनल नॉलेज के भी किसी भी सेंटेंस को, चाहे वो इंटरोगेटिव हो चाहे वो असर्टिव हो, आप उसका इजीली ट्रांसलेशन कर सकते हैं। तो अगर इंटरोगेटिव हो तो उसका ट्रांसलेशन कैसे करेंगे, हम उस ट्रिक के बारे में बात करेंगे। ठीक है, तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम पढ़ेंगे हिंदी से इंग्लिश में ट्रांसलेशन करना। देखिए, कोई भी सेंटेंस हो, बशर्ते वो हिंदी का होना चाहिए। उस हिंदी के सेंटेंस में अगर प्रथम स्थान पर क्या दिया हुआ हो, क्या, और पीछे प्रश्नवाचक का सिंबल दिया गया हो, प्रतीक दिया गया हो, तो समझ जाइएगा वो सेंटेंस, वो वाक्य आपका प्रश्नवाचक है और इंटरोगेटिव है। ठीक है, दोबारा नोटिस कर लीजिए। अगर प्रथम स्थान पर क्या शब्द दिया हुआ हो और पीछे सिंबल दिया गया हो, प्रतीक दिया गया हो, इस तरह का प्रतीक जिसको हम बोलते हैं प्रश्नवाचक चिन्ह, ये पीछे दिया गया हो और प्रथम स्थान पर क्या दिया गया हो किसी भी हिंदी के वाक्य में, तो वो वाक्य 100% इंटरोगेटिव होगा। और ऐसे सेंटेंस का हम ट्रांसलेशन कैसे करेंगे, उसके लिए हमारे पास में फॉर्मूला है कि सबसे पहले आपको हेल्पिंग वर्ब का प्रयोग करना है, यानी कि एचवी का प्रयोग करना है, जिसे हिंदी में हम सहायक क्रिया बोलते हैं, जो कि हर टेंस की और हर मॉडल की अलग-अलग होती है। इसके बाद आपको अप्रोप्रिएट सब्जेक्ट का प्रयोग करना है। मैंने आपको पिछले वीडियो में समझाया था कि सब्जेक्ट को कैसे फाइंड आउट करते हैं। उसका बिल्कुल इजी और बेसिक फॉर्मूला है कि आप हु या वोट को मैन वर्ब से मल्टीप्लाई कर दें तो डायरेक्टली आपके सामने सब्जेक्ट आ जाएगा। इसके बाद हम यूज करेंगे मैन वर्ब को, यानी मुख्य क्रिया को, जो कि हेल्पिंग वर्ब के पहले दी होती है, यानी कि second last position of the Hindi sentence. इसके बाद हम रिमेनिंग एलिमेंट को यूज करेंगे। इसका मतलब होता है सेंटेंस में जो भी बच जाता है, चाहे तो ऑब्जेक्ट हो, प्रीपोजिशन हो, कुछ भी हो, अगर वो पीछे बच जाता है तो उसको हम रिवर्सिंग फॉर्मूले के द्वारा, यानी कि पीछे से रिवर्स करते हैं उसको ट्रांसलेट, उसको ट्रांसलेट करेंगे। कहां पे? इंटेरोगेटिव फॉर्मेट में। आज हम असर्टिव नहीं पढ़ रहे हैं, आज हम पढ़ रहे हैं इंटेरोगेटिव फॉर्मेट।
तो ये तो हो गया फॉर्मूला, ये हो गई पहचान। आपको अच्छी तरह से यहाँ तक समझ में आ गया होगा। हमने आपके सामने कुछ एग्जाम्पल रखे, वो भी हिंदी से इंग्लिश में, तो मैं आपको डिटेल से समझाऊंगा कि हमने उनका ट्रांसलेशन कैसे किया है। पहला एग्जाम्पल देखिए, क्या आप नौकरी करते हैं, ठीक है ना। देखिए मेरे को ग्रामेटिकल नॉलेज है तो मुझे पता है कि ये सेंटेंस कौन से टेंस का है, कौन से मॉडल का है, ठीक है ना। तो थोड़ा सा नॉलेज होना जरूरी है, यानी कि आपको टेंस और मॉडल तो आने ही चाहिए। अगर ये आपको अच्छी तरह से आते हैं तो आप किसी भी असर्टिव या इंटरोगेटिव या डब्ल्यू वाले सेंटेंस का आप ट्रांसलेशन इजी से कर सकते हैं। तो देखिए, क्या आप नौकरी करते हैं, तो पहले तो मुझे यह पहचानना है कि ये सेंटेंस कौन से फॉर्मेट में दिया गया है। तो ये सेंटेंस दिया गया है इंटरोगेटिव फॉर्मेट में। इस बात का मुझे कैसे पता चला? क्योंकि प्रथम स्थान पे क्या आया, जिसको मैंने यहाँ पे हाईलाइट कर दिया रेड द्वारा, रेड अलर्ट्स के द्वारा। इसके बाद पीछे इसमें आ गया इंटरोगेशन सिंबल, यानी कि सिंबल ऑफ इंटरोगेशन, प्रश्नवाचक प्रतीक आ गया इसके पीछे। तो ये सेंटेंस हो गया आपका प्रश्नवाचक यानी इंटरोगेटिव। तो इसका ट्रांसलेशन करने के लिए हम फॉर्मूला कौन सा यूज करेंगे? सबसे पहले हम लगाएंगे हेल्पिंग वर्ब, और इस सेंटेंस के हिसाब से इसकी हेल्पिंग वर्ब होगी डू, क्योंकि डू का प्रयोग करते हैं प्रेजेंट सिंपल टेंस में, यानी प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में, और ये सेंटेंस प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का है। ये मुझे कैसे पता चला? क्योंकि मुझे थोड़ा सा नॉलेज है टेंस के बारे में, है ना। और दूसरी बात, अगर किसी भी सेंटेंस के पीछे ता है, ते है, ती है, ता हूं, ते, या ऐसे कुछ सिंबल आ जाए, ठीक है, या इसके अलावा कोई डेली रूटीन की कोई एक्टिविटी आ जाए, जैसे मुझे चाय पसंद है, मुझे समोसे पसंद है, है ना, मुझे टीवी देखना पसंद है, कोई डेली रूटीन की एक्टिविटी आ जाए और या किसी सेंटेंस के पीछे ता है, ते है, ती आ जाए, तो वो सेंटेंस प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का होता है और उसकी जो हेल्पिंग वर्ब होती है वो होती है डू और डज। लेकिन हमने यहाँ पे डू का प्रयोग किया क्योंकि इस सेंटेंस में सब्जेक्ट है यू, और यू का मतलब है बहुवचन यानी कि प्लूरल, और हम जब भी अगर कोई प्लूरल सब्जेक्ट होता है तो उसके हिसाब से हम वहां पे प्लूरल हेल्पिंग वर्ब का प्रयोग करते हैं। तो यहां पर सब्जेक्ट है यू, तो हमने यू के हिसाब से डू का प्रयोग कर दिया। तो सबसे पहले हम लगाएंगे एच वी यानी कि डू, इसके बाद हम लगाएंगे सब्जेक्ट। अब सेंटेंस देखिए, क्या आप नौकरी करते हैं, तो इसमें ते है वो तो हो गया एच वी, और नौकरी करना ये होगी मैन वर्ब, ठीक है। अब मैं इस मैन वर्ब को हु से मल्टीप्लाई करता हूं, यानी कि नौकरी कौन करता है? आप। आप नौकरी करते हो, आप क्या हो गया? सब्जेक्ट हो गया। तो मैंने सब्जेक्ट आपको इंग्लिश में बोलते हैं यू, तो मैंने यहाँ पे यू लगा दिया। अब यू यहाँ पे प्लूरल सब्जेक्ट है तो हमें यहाँ पे प्लूरल हेल्पिंग वर्ब लगानी है, इसलिए हमने यहाँ पे डू का प्रयोग कर दिया। तो आपका डू यानी कि एच हो गई, यहाँ पे यू आपका सब्जेक्ट हो गया। इसके बाद हम लगाएंगे मैन वर्ब, जो कि हेल्पिंग वर्ब के जस्ट पहले आती है, यानी कि सेकंड पोजीशन पे आती है, इसलिए हमने यहाँ पे एमबी के तौर पे यूज किया है डू, यानी करना, नौकरी करना, तो यहाँ पे डू. इसके बाद नौकरी, अब देखिए नौकरी को अगर आप सिंगल रखते हो तो ये पे नाउन बन सकता है, ऑब्जेक्ट बन सकता है। अगर आप नौकरी करना को एक साथ कंबाइन करते हो तो ये आपके मैन वर्ब बन जाती है। तो हमने पीछे लगा दिया do job, यानी कि हमने उसको रिवर्स कर दिया पीछे से, तो ये आपका सेंटेंस का ट्रांसलेशन हो गया। अगला एग्जाम्पल देखिए, क्या आप गांव जा रहे हैं?
तो सबसे पहले हमें पहचानना है कि सेंटेंस में एच कौन सी है। इसमें एच है रहे हैं। अगर रहे हैं, ये एच है। अब मुझे कैसे पता चला रहे हैं? क्योंकि जो अंतिम शब्द होता है, वो हमेशा हेल्पिंग वर्ब के तौर पे होता है। ठीक है ना? तो ये रहे हैं क्या हो गई? एच ठीक है? अब इसकी इंग्लिश क्या होगी? आर यानी कि is are M is are am ये है आपके प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंस का सेंटेंस ओके क्योंकि अगर किसी भी सेंटेंस के पीछे रहा है, रहे हैं, रही है, हुआ है, हुए हैं, हुई है, अगर आ जाए तो वो सेंटेंस आपका पीसीटी का यानी कि प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंस का होता है। ठीक है? तो हमने रहे हैं को आर माना, क्योंकि यहाँ पर सब्जेक्ट के हिसाब से आर का प्रयोग करेंगे। और देखिए, यहाँ पर सब्जेक्ट क्या है? आप। अब कैसे पता लगाएँगे? देखिए, रहे हैं एच ही हो गई, उसके पहले जा। जा क्या है? मैन वर्ब है। तो हमने मैन वर्ब को हु से मल्टीप्लाई किया। कौन जा रहे हैं? आप। तो आप क्या हो गया? सब्जेक्ट। यू यू के साथ यहाँ पे आर का प्रयोग करते हैं, क्योंकि यू यहाँ पे प्लूरल सब्जेक्ट है तो हम आर को भी प्लूरल मानते हुए यूज़ करेंगे। तो पहले एच we are आ गई, फिर यू का प्रयोग कर दिया, इसके बाद जा, यानी कि मैन वर्ब सब्जेक्ट के बाद आएगी मैन वर्ब तो हम यहाँ पे यूज़ करेंगे गोइंग गो के साथ आईएनजी क्यों लगाया? क्योंकि ये प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंस है और प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंस में हमेशा हम फोर्थ फॉर्म का प्रयोग करते हैं, इसलिए हमने यहाँ पे आईएनजी का प्रयोग कर दिया। इसके बाद हम सेंटेंस को रिवर्स करेंगे, यानी कि सेंटेंस में जो भी एलिमेंट्स दिए गए हैं उनको हम रिवर्स करते हुए यूज़ करेंगे। तो इसके बाद क्या बच गया? गाँव, यानी टू विलेज। तो हमने यहाँ पे इसको टू विलेज के तौर पर यूज़ कर दिया ऑब्जेक्ट के तौर पर। उम्मीद करता हूँ ये भी आपको समझ में आ गया होगा। इसके बाद देखिए, have you eaten food, ठीक है, ये सेंटेंस है आपके प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का। मुझे कैसे पता चला, मैं आपको समझाता हूं। अगर किसी भी सेंटेंस के पीछे चुका है, चुके हैं, चुकी है, चुका हूं, चुकी हूं, या है, ये है, ये है, या हूं, ये हूं, या फिर किसी भी सेंटेंस के अंतिम शब्द के अंतिम अक्षर में अगर स्वर में, ध्वनि में आवाज आए, आ है, ए है, ई है, अगर ऐसी आवाज आए तो वो सेंटेंस हमेशा प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का होता है। तो इसके पीछे चुका है आ गया तो वो हेल्पिंग वर्ब हो गई। तो मैंने इसको देखते ही पहचान लिया कि ये प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का सेंटेंस है, तो मुझे उसके हिसाब से हेल्प, हेल्पिंग वर्ब का प्रयोग करना है। तो हमने यहाँ पे, जैसा कि आपको पता है कि अगर इंटरोगेटिव सेंटेंस है तो हम एच का प्रयोग करेंगे, तो हमने एच के तौर पे हैव का प्रयोग कर दिया। अब मैंने हैव क्यों लगाया? क्योंकि हैव यहाँ पे प्लूरल वर्ब है, ठीक है। क्यों? क्योंकि यू यहाँ पे सब्जेक्ट कौन सा है? प्लूरल है। अब देखिए यहाँ पे मैंने पे खाना, ठीक है, तो मैं इसको हु से मल्टी, उसको, इसको मैं हु, मैं हु से मल्टीप्लाई करता हूं। कौन खाना खाता है? कौन खाता है? आप, आप खाते हैं। आप क्या हो गया? सब्जेक्ट हो गया। तो ये आप यहाँ पे प्लूरल सब्जेक्ट है, तो हम यहाँ पे हैव का प्रयोग करेंगे एच यू के तौर पर। है हो गया, इसके बाद सब्जेक्ट you हो गया, यू के बाद हमें मेन वर्ब का प्रयोग करना है। ध्यान रखिएगा, अगर सेंटेंस आपका प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का है तो आपको हमेशा थर्ड फॉर्म का प्रयोग करना है, इसीलिए हमने यहाँ पे ईट की थर्ड फॉर्म ईटन का प्रयोग कर दिया। इसके बाद जो रिवर्स यानी कि एलिमेंट जो बच जाता है उसका प्रयोग कर देंगे। तो हमारा रिमेनिंग एलिमेंट्स कौन सा है? खाना, यानी अंतिम जो बीच में जो शब्द बच रहा है हम यहाँ पे खाने को यहाँ पे यूज कर लेंगे एज ए ऑब्जेक्ट के तौर पर।
उम्मीद करता हूँ ये भी आपको अच्छी तरह समझ आ गया होगा। इसके बाद हम पढ़ते हैं अगला सेंटेंस, क्या आपने फ़िल्म देखी? क्या आपने फ़िल्म देखी? इस सेंटेंस को देखते मैं पहचान सकता हूँ कि ये सेंटेंस पास्ट सिंपल टेंस का है, पास्ट इंडेफिनिट टेंस का है, लेकिन आपको कैसे पता चलेगा? इसके लिए थोड़ा सा ग्रामर नॉलेज, यानी कि ग्रामर नॉलेज की बात नहीं कर रहा हूँ, थोड़ा सा टेंस और मॉडल का नॉलेज होना चाहिए। देखिए, अगर कोई सा भी हिंदी का सेंटेंस हो, उसके पीछे अंतिम शब्द में ता था, ते थे, ती थी, या फिर या, ये और ये, और या फिर किसी भी अंतिम शब्द के अंतिम अक्षर के पीछे सिर्फ़ और सिर्फ़ स्वर की ध्वनि, जैसे आ, ई, ए की एक ही ध्वनि आ जाए और सेंटेंस वहीं पे समाप्त हो जाए, तो समझ जाइएगा वो सेंटेंस आपका present sorry past indefinite tense का सेंटेंस है। और अगर वो पास्ट इंडेफिनिट टेंस का है तो वहाँ पे हम एच के तौर पे डिड का प्रयोग करेंगे, और इसीलिए हमने जब इस सेंटेंस को ट्रांसलेट किया तो हमने यहाँ पे डिड का प्रयोग किया है। ओके, तो हमने यहाँ पे डिड को एच के तौर पे यूज कर दिया। इसके बाद सब्जेक्ट लगाएँगे यू. यू क्यों लगाया? क्योंकि हम यहाँ पे देखते हैं कि मैन वर्ब है देखना, ठीक है, क्योंकि ये एच से पहले आई है। एच क्या है इसमें? देखी, यानी ई, ई की मात्रा, ई की मात्रा इसमें एच है और देखना इसमें क्या है? मैन वर्ब हो गया। तो मैंने देखना को मल्टीप्लाई किया हु से, यानी कौन देखता है? आपने, आप कौन हो गया? यू, यू कौन है? सब्जेक्ट, और ये भी आपके प्लुरल सब्जेक्ट है। लेकिन इस टेंस की सबसे बड़ी खूबसूरती यह है कि इसमें जो भी एच आती है कोई मैटर नहीं करता कि वो सिंगुलर है कि प्लुरल है, वो हमेशा सबके साथ डिड का ही प्रयोग होता है, ठीक है ना। इसीलिए हमने यहाँ पे डिड का प्रयोग कर दिया यू के साथ में। इसके बाद हम लगाएँगे मैन वर्ब, यानी कि फ़र्स्ट फॉर्म का प्रयोग करेंगे। देखने को बोलते हैं सी, तो हमने सी का प्रयोग कर दिया। इसके बाद रिमेनिंग एलिमेंट्स कौन सा है? फ़िल्म, तो हमने फ़िल्म को पीछे यूज कर दिया और लास्ट में क्वेश्चन मार्क का चिन्ह लगा दिया। इसके बाद हम अगला सेंटेंस पढ़ते हैं, क्या राज होमवर्क कर रहा था? यह सेंटेंस आपका पीसीटी का है, पीसीटी मतलब पास्ट कंटिन्यूस टेंस का है। मुझे इस बात का कैसे पता चला? देखिए, किसी भी हिंदी सेंटेंस के पीछे रहा था, रहे थे, रही थी, हुआ था, हुए थे, हुई थी आ जाए तो वो सेंटेंस 100% पीसीटी यानी पास्ट का होगा। तो मुझे पता चल गया, इसीलिए मैंने यहाँ पे वॉच का प्रयोग किया, क्योंकि वॉच यहाँ पर क्या है? सिंगुलर एचवी। क्यों? क्योंकि यहाँ पे सब्जेक्ट भी सिंगुलर है। सब्जेक्ट कैसे है मैं आपको बताता हूँ। देखिए, रहा था एच हो गई, इसके पहले होमवर्क करना, होमवर्क करना क्या होगी? मैन वर्ब हो गई, यानी करना। कौन कर रहा है? कौन? राज। राज यहाँ पे एक है, एक वचन है, सिंगुलर है, इसलिए हमने यहाँ पे वाच का प्रयोग किया, वर का प्रयोग नहीं किया। ऊपर वाले सभी सेंटेंस में आपके सामने प्लुरल सब्जेक्ट दिए हुए थे, इसलिए वहाँ पे हर जगह प्लुरल एच का प्रयोग कर रहे थे, लेकिन इस सेंटेंस में थोड़ा सा डिफरेंट है, यानी कि यहाँ पे सब्जेक्ट सिंगुलर है, इसलिए हम यहाँ पे एच भी सिंगुलर ही लगा रहे हैं, तो इसलिए हमने राज के साथ में वाच का प्रयोग किया, वॉच और राज। इसके बाद हम यहाँ पे लगाएँगे मैन वर्ब, यानी कि करना।
करने को इंग्लिश में बोलते हैं डू, मैं लगा दिया आईएनजी। डू के पीछे हमने लगाया आईएनजी। क्यों लगाया? क्योंकि आईएनजी फोर्थ फॉर्म है और इस टेंस में फोर्थ फॉर्म का प्रयोग करते हैं, इसलिए हमने डू के पीछे आईएनजी लगा दिया। इसके बाद रिमेनिंग एलिमेंट्स होमवर्क, तो हमने पीछे होमवर्क का प्रयोग कर दिया और, और लास्ट में हमने क्वेश्चन मार्क लगा दिया। उम्मीद करता हूं यहां तक आपको समझ में आ गया होगा। इसके बाद हम अंतिम सेंटेंस पढ़ेंगे, क्या सीता दोबारा परीक्षा देगी। ठीक है, ये सेंटेंस आपका है एफ एस टी का, यानी कि फ्यूचर सिंपल टेंस का, फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस का। मुझे कैसे पता चला? देखिए, किसी भी हिंदी सेंटेंस के पीछे गा, गे, गी आ जाए तो वो सेंटेंस हमेशा फ्यूचर सिंपल का होता है। ओके, तो इसके पीछे गी आ गया तो ये फ्यूचर सिंपल का हो गया। तो यहां पे गी क्या है? एच वी, परीक्षा देना मैन वर्ब, परीक्षा देना, मैं इसको हु से मल्टीप्लाई करता हूं। कौन परीक्षा दे रहा है? सीता। सीता कौन है? सब्जेक्ट है, इसीलिए हमने यहां पे विल का प्रयोग किया। अब देखिए, इंग्लिश का एक बेसिक रूल है, इस टेंस का बता रहा हूं मैं, सिर्फ इस टेंस का, कि अगर सब्जेक्ट आई और वी हो तो हम हमेशा एच के तौर पे सेल का प्रयोग करते हैं। अगर आई और वी के अलावा कोई भी रिमेनिंग सब्जेक्ट हो तो हम एच वी के तौर पे वहां पे विल का प्रयोग करते हैं। तो यहां पे आई और वी नहीं आया ना, इसलिए यहां पे सब्जेक्ट क्या है? सीता। तो सीता के लिए हमने विल का प्रयोग कर दिया, क्योंकि यहां पे आई और we subject नहीं है, इसलिए हम यहां पे विल का प्रयोग करेंगे। तो विल यहां पे एच हो गई, उसके बाद सीते सब्जेक्ट हो गया, उसके बाद मैन वर्ब परीक्षा देना, परीक्षा देना इंग्लिश में बोलते हैं अटेम्प्ट एग्जाम, दोबारा दे रहे हैं ना, तो दोबारा दे रहे हैं तो अगेन, और एग्जाम को बोलते हैं परीक्षा, तो हमने इसको रिवर्स कर दिया पीछे से, तो अटेम्प्ट एग्जाम अगेन, और पीछे हमने लगा दिया क्वेश्चन मार्क। देखिए, मैंने आपको प्रॉमिस किया था कि हम हमारे इन टॉपिक्स में जो रिसेंटली, रिसेंटली जो टॉपिक चल रहे हैं, हमने इसमें प्रॉमिस किया था कि हम किसी भी ग्रामेटिकल एक्नॉलेजमेंट्स का प्रयोग नहीं करेंगे। लेकिन आपके मन में एक सवाल चल रहा है कि सर फिर भी आप टेंस और मॉडल तो यूज कर ही देना सर, इतना नॉलेज तो होना ही चाहिए। तो देखिए बच्चों, जब भी आप कोई एग्जाम फाइट करते हैं, यानी कि सेकेंडरी, हायर सेकेंडरी या कॉलेज का या कोई कंपटीशन का, तो इतने बड़े एग्जाम को फाइट कर रहे हैं, तो मैं ये नहीं कहता हूं कि पूरा ग्रामेटिकल नॉलेज होना चाहिए, लेकिन बेसिकली टेंस और मॉडल तो आपको आने ही चाहिए। अगर ये नहीं आते तो थोड़ा सा आपके लिए कॉम्प्लिकेशन हो सकता है। लेकिन इसके लिए भी हमने आपके लिए एक इजीएस्ट फॉर्म निकाला है। हमने एक आपके लिए टेंस बुक बनाई है जिसमें हमने सेपरेटली आपको समझाया है कि कैसे आप किसी भी टेंस को रिकॉग्नाइज कर सकते हैं, बिल्कुल इजीएस्ट मेथड के द्वारा। हमारे सामने कुछ ऐसे टॉपिक्स हैं जहां पीछे एच को देखकर या एमबी को देखकर आप पहचान सकते हैं कि ये कौन से टेंस का है कि कौन से मॉडल का है। तो हमने एक ऑलरेडी एक चैप्टर बना रखा है इसके ऊपर, तो आप उसको विजिट करिएगा हमारे साइट पर जाके, तो आपको बेहतरीन नॉलेज मिलेगा और आप आसानी से किसी भी टेंस को, मॉडल को अच्छी तरह से याद कर सकते हैं, समझ सकते हैं और फिर उसको समझ करके किसी भी सेंटेंस को किसी भी फॉर्मेट में आप उसका ईजिली ट्रांसलेशन कर सकते हैं। I hope ये चैप्टर आपको समझ में आ गया होगा। इसके बाद हम अगला चैप्टर लेके आएंगे एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस या ऑप्टेटिव सेंटेंस, जिसको भी हम स्टेप बाय स्टेप समझाने का प्रयास करेंगे। Thank you so much.